Computer Science रा Information Technology का Professional Course अर को लागे Subscribe गणोज Tech Shastra YouTube Channel Hello Everyone, Welcome to Tech Shastra Tech Shastra YouTube Channel अंतरगत को Q- Basic Programming Course मा तप युरू सभी जानलाई फिरी पने आर्दिक स्वागत गरने साहांचू आमी Q- Basic Programming Language अंतरगत Variables को बारे मां डिस्कर्स गरी रहे काशू अमीले था अब इसे केगुछा Q- Basic Programming Language मा जम्मा द्वी की सिमका Variable उर रहाचान। युटा Numeric Variable और को String Variable नुमेरिक Variable वनेको Numbers अर्लाई स्टोर करना प्रयुक गरींचा अबने String Variable कारेक्टरलाई स्टोर करना प्रयुक गरींचा अब आमीले युट Numeric Variable को पनी चारोटा टाइप शरूँछा अबने आमीले डिस्कस करी सकेगाशू तर रत्यो चारोटा टाइप केगे हो Integer Variable, Long Integer Variable, Single Precision Variable, Double Precision Variable यह बन्द आगाड़ी को वीडियो मां महले Integer Variable को बारे मां सम्पोन कुराइप डिसकस करी सकेगो चू आज़को यह वीडियो मां महले डिसकस करने को इरेगू शू Long Integer Variable को बारे मां नामबाटबन दबला यहोड़ा कुरे अशने क्लियर पायो कि Integer Variable र Long Integer Variable मा यह उटा Difference के उना सक्षा बन्द इंटेजर Variable को जुन valid range हो तो range बन्द पनी ठूलो Integer आमले Define गरनो परे बनी Long Integer Variable मा आमी जानू परने हो चो Long Integer Variable मा Type Declaration Character Group मा कुन यूज़ गरेंचो बन्द आमपरसेंट यूज़ गरेंचो Integer Variable को केस मा की थियो तो माला याद सहो ओला percentage हो यूज़ गरें Long Integer Variable को range गरेंचो Long Integer Variable को range पक्के बनी Integer Variable को range बन्द रहरेंचो Long Integer Variable को range नेगेटिव मा 2147483648 पोजिटिव मा 2147483647 यू range मा जून्चो के value बनी आमले Long Integer को रूप मा Define करना सक्सों Long Integer Variable ले Memory मा कथी Byte Memory Consume करसा बन्द 4 Byte Memory Consume करसा Long Integer ले 4 Byte Memory Consume करसा Next is It holds only Long Integer Values Long Integer Variable ले Long Integer Value ने Hold करना सक्सा Actually यो range बित्र यो जून range आमले बरकार रहरें यो range बित्र जून्चो के Integer Value पनी Long Integer Variable ले Hold करना सक्सा बन्ना कर्था यदी आमिले 1 बन्ने उटकोने Value लियाँ बने यो Integer मा पनी आमिले राखना सक्सा Long Integer मा पनी राखना सक्सा If we give decimal number It will round up Long Integer Variable को केसमा यदी आमिले Floating Point Value दियाँ बने कि तेती पेला येसले क्या गर्षा Round Up गर्षा जो सरी Integer Variable को केसमा Round Up गर्था Long Integer Variable को केसमा येसले Round Up गर्षा अन्ना कर्था क्ये बने येदी आमिले याक्स Ampercent Equals To 5.7 गर्णुनसा बने Actually याक्सको Value जाई 6 Store गर्णुनसा तेसको आमिले Floating Point येदी क्ये गर्षा Round Up गर्षा 5.7 लाई 6 मा रिप्रिजेंट कर्देंच येदी तपाईले 5.2 दीनु बावबने तो बेलामा येदी 5 लाई मात्रे Store गर्षा Long Integer Variable लाई Declare गर्ने तरीका के बन्दा Integer Variable को जरस्ता है तपाईले Integer Variable को Case मा पने Discuss करिशा के कोशो माईले बुजी चकन बावबने Implicit Declaration मा के गरिंच Type Declaration Character लाई प्रवब गरिंच येदी को Shortcut हो बन्ना कवार्था ये सरी तपाईले Define करने येदी को Implicit Declaration और कोश Explicit Explicit मा के गरिंच Integer Variable को ये अपने Dim Keyword लाई यूज गरिंच दूही लाइनमा Variable देक्लेर गरिंच पहलो लाइनमा के लिए लिए खिंच Dim As Long A बनने योटा Variable लाई के को रूप माँ Define करियो Long Integer को रूप माँ त्यस्वोलाइक Long Keyword लाई प्रयोग गरिंच नेक्स्ट लाइनमा एको भ्यालू तपहले देने सकना हुँँच यो डिकलेरेस्ट मा तपहले लाई यो Variable को Type declaration Characters तो प्रयोट गरिंच तर यो दूप माँ जाईली पने के गर्षू तपहले यो First तपहले लाई रिकमेंड गर्षू कीना बने यहां पहलो को राधा यो सट करच सिंगल लाईनमा आमिले Variable डेकलेरदाना सक्षू दोसरो कुरा केसा बने यो Variable को Type क्यो बनने कुरा से यहां आमिले लेखेगा सो Symbol ले रिप्रिजन कर रहेगा सो तेसको आर्था आमिलाई कीना बने क्यों आमिले रिप्रिजन कर देखेगा महिले जदी बने रहाम मां प्रियुक गरशू महिले जए यो Implicit Declaration ने प्रियुक गर रहेगा सो यहां बाको कुरा आरू स्क्रीन मां देखेगा जदी विनी पॉइंट सारूशन महिले डिसकूस कारेगा माल उपन जए कीन, Clolas में फिरमे उड्रिये, से लॉङ कीन, इसकू MortICA, रहाट कीन, सक्रीष मिले बने ispeस, इसकूर तालिय बने जुआ, सबस्क्रीठ, सबस्क्रीउ गर इंगिए विप्रया यह कि बने गर-ज्रmi आमपर्शेंट इल्ट मायले रान कर दिन्षा या फाइब प्रेस करें रा बहने और पूट ग्यां हुषऑ 555555 हाँँआँछ 것을 यह तबहिवे अर्गैव यह और 5 इड गर्ना सकनुझ और अज़ा ही और फाइबदे यह प्रेस्ट हाँआँछ बाई रहाँ सर दिस पजी की वान्चा येशली ओवरफ्लोव अंचा बैली रेंज का हो 214 7483647 यो रहाँ थुलो वैल्फ अपाई रेपेजन को आपाई बने तो किसमा किये आपाई सर येशली ऊपेपै पनी overflow बनने इडर मैसेज देना नेगेटिव नमबर मा बने दपाइले यो range बन्दा बाहरे जाना सकना उनना जुसते minus मा 2 1 4 7 4 8 3 6 4 8 जो रॉन गर दिना आउट्पूट आई रहे को सहा है न अब एट को सट्ट नाइन गर दिना आउट्पूट मा ओबर्फ्लो बननु पढ़ने होंचो डेफिनेटल यह ले ओबर्फ्लो बने हो किना यो range बन्दा बाहर को भैलू आमिले दिना सट्ट दैना हूँ औरको पॉइंट्स लॉंग इंटिजर वेरिएबल होल्स फोर बाइट अप मेमोरी इन रैम अटाउन शकने नम्मर वनेगो यह राय सा यह नेगेटिव मा यह नम्मर देखी पॉजिटिव मा यह नम्मर यह नम्मर यह रेंज बीत्र को नम्मर लाय आम ले फोर बाइट मा लेखना सक्सों होल्स वैली लॉग इंटिजर वेर वेल्व डेफिनिल अ लॉग इंटिजर वेलु रीप्रशन गारसो यहे यह याम ले लॉग इंटिजर वेलू इंटिजर वेलू जया स कहनक्या गार देऊ-कुणोई-शयो यह यrike औ-ध॑-इंट इयलू यह राँओ इएर फोर द्रैं का आउटपूर मा राउडप गर्षा. पॉइंट पाइडि, पॉइंट पसादी, फ्लोर मा राउडप गर्षा. बनन गवगब्ध होर था, फोइंट पढ़ए बाई पने देले चिलिंग मा राउडप गर्षा. बनन गवर्थब सा 4 5 6 2.6 मनज़ी 4 5 6 3 से आपोट आउशा 4 5 6 3 you can see right यदी तपहले यहा सही 2 गरना बनने definitely 4 5 6 2 आपोट आउशा right so I hope that point is also clear to you अबध तपहले और को रखए गरना सकनुशा यह लाई ऍेक्सिटिली डिटेळ गरने हो और दो तारीका गोगने सकते हो हूं लो पमेदें क分 सब्सक्राइब को रातके हैं तो देम्-E-YA-K's as long अफो यो नाफ दाह जानए डिननसा प्रिंट नाफ हों नीस, चुछ बना राता हैसला अफिट अगर राता है दुई लाइन मा मुई ले के गरेगी शू अगी मुई ले यहां एक्जाम्प्राल मा देखाये जसते गरे रहा एक्स्प्लिसिटली वैरीबल को वैलू डिफाइन गरेगी शू अब मा तपहला है वोटा आर्ग माहत पुरा बन देशू तो के बने इंटीजर वैरीबल रो लोग इंटीजर वैरीबल मा फरक के शू त्योकरा डिस्कास करूं ओके जस्तो कि तपहले एदी फाइब बनने कुने वोटा वैल्यू छा एसलाई कम्पुटर प्रोग्राम मा राखनो करने शू यो फाइब लाए तपहले इंटीजर मा पन राखना सकना होंछा राइट मन्ना करता तपहले के गरना सकना होंछा याक्स परसेंट इकोस्तु फाइब पनी गरना सकना होंछा याक्स एंपरसेंट इकोस्तु फाइब पनी गरना सकना होंछा तुईटे एक्सप्रेशन केशा वैलिट छा इंटीजर वैरीबल होबने दे यो कदी 2 byte memory size होने भाई तेस तही long integer हो बने के उने भाई 4 byte होने भाई तेसको double size होने भाई 2 byte को memory box मा लगेर 5 राखने long integer मा लेकन भाई भाई ने 4 byte को memory box मा लगेर 5 लेकन भाई ले चो वीच वान इस बेटर इन दिस केस इन दिस केस द फर्स्ट वान इस बेटर यो चाहिं के साथ better option जो एधी आमीले 5 लाई memory मा राखनू छो integer variable गुरूप मा बने तो केस मा तपहले normal integer variable प्रेख गरनू परने हुन छो किना एधी तपहले 5 लाई long integer मा राखनू बावने तपहले 5 राखना को लागी ठूलो memory कौन्जेम हुन दो रहे छा ओके सो memory wise efficient प्रोग्राम लेखना को लागी तपहले proper data type पनी चूज गरनू परने हुन दो रहे छा तर कुने केस मा अब यो integer variable को valid range बन्दा पनी बाईर को value राखनू परे बन्ता compulsory ले आमलाए long integer variable में जानू परे तर यदी integer variable को value range मा व्यालू लाए राखनू परने सा बन्ने आमी लेखे गरनू परसा तो केस मा integer variable नहीं declare गरनू परने हुन्छ यदी आमले long integer variable declare गरने बन्ने आमी ले लेखे को program memory wise efficient हुँदा है ना integer को लागी percent यूज गरें शानू लागी long integer को लागी ampersand यूज गरें शा देशता है integer variable ले 2 byte memory consume गर सा बने यसले 4 byte memory consume गर सा देशता है और गो थार्ड बने को valid range आए valid range मायले बहनी सागे गई शू तामले आप गरनूस अले ड्रेंज यसको किसा थोरे इसको देर रहे शा तो यो तीन वाटा की वादा में डिफरेंट सो इंटीजर रह लॉंग इंटीजर वारिबल्स को next thing यह के प्रोग्रम सारी शान यू प्रोग्रम सारी आउट पुट अब तापाई ले गेस का अनू पाने वन सा यू प्रोग्रम का आउट्पुट क्या वाला था CLS is ampersand equals to 513107 प्रिंट is ampersand in बने पसी इसका आउट्पुट क्या होने वाँ डेफिनेटली यही नम्मर लाए यसले आउट्पुट मां देने होए त्यसमा कोने संकाब है ना और को प्रोग्रम सा यह वी तुट अटा वैलू छा तेसलाई यो लाइन रो यो लाइन यो को वैलू ने आउट्पुट मां आउने वायो सो यह को वैलू के सा 514236.51 सा है ना वने पसी यो पॉइंट सा यह दा पर टी एंपरसें वने पसी लॉंग इंटीजर वैरियेबल सा इसको आर ते यहां राउंड आप होन सा राउंड आउट्पुट की आउन पर सा 514237 आउ सा ओके तुस्या आप पूट्पुट हम रिली देखना सक्षा हूं गीना यो मातिल लो मा से राउंड आप भायर मातिल वैल आयो भने एस बासे राउंड आप भायर तल लो वैल आई गीना पॉइंट पशाड़ी यहां टूचा यहां यहां से 514237 न आउट पाइंट प्रो अब नेक्स्ट प्रोग्राम मा क्या सायनुस्ता, CLS, AS बनने long integer variable से इसको value यती सा, बनने पसी, यो value तक ये सा, long integer variable को range बन्दा ठुलो सा, यहला प्रिंट करदा output क्या होने होगा, definitely overflow आउने बाए, अब नेक्स्ट प्रोग्राम सा, AS मा अपनी क्या सायनुस्ता, AS बनने value, AS बन मा वैलिड रेंज बन्दा ठुलो सा, यो किसमा पनी overflow नहीं आउसा, आजगो वीडियो मा मैंले long integer variable को बारे मा डिसकोस करें, Q-Visic programming language मा, एधी कुने पनी सल्ला सुजाब पर्तिक्रिया, comment अरुछा बने देखी, comment box मा लेखना ना बुलनोला, अपाइको अमुले सुजाब स प्रति आवारी रहने सो, बन्दै आजगो वीडियो भाटा बिदाल्ली ना चानाशू, थैंक्स पर वाचिंग, सी यू इन दे नेक्स्ट वीडियो झाल